नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए bakul KATHA का चौथा अध्याय। bakul KATHA से संबंधित सारे अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट bakul KATHA से मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। इसके अलावा इसके प्रथम के दो उपन्यास pratham PRATISHRUTI और subarnolata आपको हमारी प्ले एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लिंक वहीं रहेगा, आप जाकर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं bakul KATHA का चौथा अध्याय। पहले ज़माने में स्त्रियां साड़ी में चून देकर पहनती थी। हल्की महीन डोरियां, चांदनी, गंगा जली, सख्त मरोड़ देकर मोड़ी हुई उस साड़ी को खोलकर बिछा देने में उसकी लहरदार जमीन ऐसी लगती थी जैसे अब गंगा देखने में लग रही है। ज्वार नहीं, भाटा नहीं, स्थिर गंगा। हवा के धक्के के सिर्फ छोटी छोटी लहरें, वह लहर चुन्नट वाली गंगा जली साड़ी जैसी इस किनारे उस किनारे आंचल बिछाए थर थर कांप रही है। बेला झुकाई है। अभी गंगा और गंगा तट की शोभा की तुलना नहीं। इस शोभा की अंतिम बूंद तक को पीकर तब सजली दी बरामदे से उठेगी, जिसका नाम पारुल है और जिसे इस नाम से पुकारने वाला यहाँ कोई नहीं है। इससे पहले सुवर्णलता में आपने पढ़ ही चुके हैं कि इस सुवर्णलता की तीसरी बेटी का नाम पारुल है। यही उनकी पूजा है, यही ध्यान और यही नशा है उनका। धूप ढलते ही गंगा के किनारे बरामदे पर आकर बैठना, हाथ में कोई किताब हो शायद, पर वह किताब पढ़ी नहीं जाती। इस समय मानो अपने को लेकर गंगा की भांति ही उसी किसी अतल में डूब जाती हैं वह। गोरा रंग, दीप्त चेहर चेहरा, कुछ घुंघराले हल्के रूखे बालों पर रुपहले बुरुश का परस, बिल्कुल निराभरण हल्की पतली देह पर सफ़ेद मार्किन की साड़ी और ब्लाउज। उसकी शुभ्रता दूध को भी मात देती है जैसे, बल्कि सफ़ेद फूल से तुलना करने योग्य है। टोले की महिलाएं कभी कभी घूमने आ जाती हैं, सधवा और विधवा दोनों ही। निकलने पर वे अवश्य सफ़ेद कपड़ा पहनती है, लेकिन यहाँ आने पर उनकी वह शुभ्रता मर्यादा खो बैठती है। वे अचरज से पूछने में बाज नहीं आती, कौन धोबी आपके कपड़े धोता है दीदी? उफ, कितना उजला, और घर में भी आप जाने कैसे इतना साफ करके रखती हैं। हम तो रसोई में गई नहीं और कपड़े की दुर्गत। इतनी बातों के उत्तर में सिर्फ मुस्कुराकर सजली दी कहती है, इतना क्या भार है मेरी रसोई का। मितभाषी है सजली दी। बहुत सी बातों का जवाब दो एक पंक्तियों में दे देती है। महिलाएं ही बहुत कुछ बोलती हैं और आखिर आप चले दीदी, आपका बड़ा समय नष्ट किया कहकर चली जाती हैं।
सजली दी इसका भी अरे नहीं कहकर प्रतिवाद नहीं कर उठती, सिर्फ वैसे ही हंसी हंसकर कहती है, हम्म, मेरा समय नष्ट, हरदम ही तो समय है मेरे पास। जाती हुई महिलाएं फिर ठिठक जाती हैं, कुछ ईर्ष्या और कुछ प्रशंसा से कह उठती हैं, क्या पता बहन आप इतना समय कैसे पाती हैं, हम तो इतना सा समय निकालने में परेशान हो जाती हैं, इस संसार का लगान चुकता ही नहीं। सजली दी इसके जवाब में कहती नहीं कि काम में आप लोगों की नाक में दम क्यों ना हो, आप लोगों के कामों की सूची ही तो विराट है। नित्य गंगा स्नान, नित्य जहाँ जितनी मूर्तियाँ हैं उनका अनुग्रह करना, नित्य भागवत पाठ श्रवण करना और फिर घरों में बीसियों ठाकुर देवता की कोई फूल चंदन देगी, कोई तुलसी की माला देकर हजार जप करेगी। रोज के इतने नित्य नैवेद्य जुटाने के बाद ही तो आप सब अनित्य ही संसार का लगान चुकाने बैठेंगी। तिस पर जानबूझकर काम बढ़ा लेने की आदत, भरे हुए घड़े को फिर से भरना, मजी मजाई कलसी को फिर से मांजना, खींचे हुए कपड़े को अनखींचा समझकर फिर से खींचना, इसके अलावा छोटी बात को बड़ी बनाकर अवकाश का गला घोटना, मुट्ठी भर कंकरीला चावल, मुट्ठी भर कोयले की बुकनी, यह सब आप लोगों के लिए समय से ज़्यादा कीमती है। लेकिन सजली दी यह सब नहीं कहती, हंसकर इतना ही कहती हैं, आप लोगों की घर गृहस्थी और मेरी मेरी गृहस्थी भी क्या। अपनी और अपने जीवन निर्वाह संबंधी बातों से सजली दी को बड़ी झिझक है। कोई यदि पूछ बैठे क्या रसोई हुई आज, तो जवाब देने में सजली दी शर्म से गड़ जाती हैं मानो। रसोई का प्रकार बताने में ही तो मुसीबत, उनकी थाली में एक से ज़्यादा प्रकार का होने देवी देवीय घटना ही है। किसी छुट्टी वुट्टी में यदि लड़के आ जाते हैं तो लड़के बाहर रहते हैं, छुट्टी होते ही कलकत्ता उन्हें खींचता है। छुट्टी हुई कि पत्नी और बच्चे को लेकर रेलगाड़ी पर बैठ गए, चलो कलकत्ता। हाँ, यह इसलिए संभव हुआ कि दोनों ही लड़कों की ससुराल कलकत्ते में है, नहीं तो शायद यह कहना पड़ता चलो मध्य प्रदेश और चलो उत्तर बंग। पति की छुट्टी में बहुओं का गंतव्य मैके के सिवा और कहाँ होगा। अनादिकाल से तो यही होता रहा है, माँ दुर्गा ही तो इसका प्रमाण है। शाख से छूटे फूल के मन की बात किसी को नहीं मालूम, परंतु वृंदच्युत नारी समाज की मर्म कथा उनकी पितृगृह प्रीति इसमें पकड़ आती है। प्रीति तो रहेगी ही। स्मृति की महक बन जहाँ शैशव के स्वर्णिम दिन बिखरे पड़े हैं, कोशार्य के रंगीन दिन जहाँ निखरे, आशा आनंद से डोला किए, वहाँ के लिए मन नहीं ललकेगा। जहाँ जाकर खड़े होते ही एकांत प्रियजनों का मुखड़ा, वहाँ का आकर्षण कहाँ नहीं होगा भला, होता है। इसलिए पति की छुट्टी में पत्नी कहती है, छुट्टी में काश्मीर घूमने की कह रहे हो, परंतु माँ बहुत दिनों से कह रही है। अतएव बेटे बोरिया बिस्तर बांधकर पत्नी पुत्रों सहित शिवजी की तरह गिरिराज के ही यहाँ जा पहुँचते हैं। ससुर का घर छोटा है, कमरे कम हैं, यहाँ की दूसरी असुविधाएं भी हैं। इन बातों की विशेष चिंता नहीं करते। महीने भर की छुट्टी में सिर्फ तीन दिन काटकर अपनी माँ के यहाँ भी आ जाते हैं।
यह अवश्य अनामिका देवी की सजली दीदी के ही यहाँ नहीं, घर घर ही तो होता है। स्त्रियां बहुत कुछ समझती हैं, समझती केवल यह नहीं है कि पति के भी हृदय नाम की एक वस्तु है। प्रवास में जाने पर पुरुष बेचारों को भी तो बालपन और शैशव की स्मृतियों से भरे अपने घर के लिए मन में थोड़ी सी लेकिन एक गहरी जगह होती है। स्त्रियां यह नहीं समझना चाहती। पुरुषों का यह जी कैसा करना क्या, इसलिए निकाले हुए तीन दिन के समय में कहीं दो दिन और जुड़ जाए तो पत्नी तुनक कर कह बैठती है, तुम तो छुट्टी का सारा समय यहीं बिताए। बहुतेरे कार्यक्रम रहते हैं उनके, घनी बुनावट जैसे। उस बुनावट और बुनाई में एक आध घाव धागा खींच लेने से भी खालीपन झलक आता है। सजली दी की दोनों बहुएं दो तरह की हैं, पर छुट्टी में मैके जाने के मामले में दोनों हूबहू एक। फिर भी बड़ी बहू तो कभी कभार चंदन नगर आ भी जाती है, पर छोटी कभी नहीं। वे आ जाते हैं तो सजली दी की गृहस्थी उन दो तीन दिनों के लिए गृहस्थी का रूप ले लेती है। इसके अतिरिक्त पूरा वर्ष एक अनंत स्तब्धता। मोहल्ले की महिलाएं अपवाद स्वरूप भी आती हैं, क्योंकि मोहन की माँ से उनका सुर नहीं मिलता। जो आती भी है कौतूहल से ही। निहायती कुछ खबर जान जाने को नहीं तो सजली दी तो वास्तव में जात से ही अलग है। गंगा की छाती पर वास करने के बावजूद मोहन की माँ रोज की बात तो दूर रही, योग याग में भी गंगा स्नान नहीं करती। हिंदू विधवाओं के बहुविभ्र आचारों का ही पालन नहीं करती वह। यहाँ तक कि जानती ही नहीं भगवान के शयन के बाद विधवाओं की परवल और कलमी साग नहीं खाना चाहिए, यह भी नहीं जानती वह। तारक की माँ ने जब बताया तो हंसकर उन्होंने कहा, अच्छा, लेकिन भगवान के शयन से इस परवल और कलमी के कौन सा नाता है? तारक की माँ गाल पर हाथ दे बैठी, हाय राम, मैं पूछती हूँ मोहन की माँ, तुम किस विलायत में पड़ी बड़ी थी? भगवान कलमी साग के बिछौने पर परवल का तकिया बनाकर सोते हैं, तुम्हें यह नहीं मालूम? उस दिन अम्बाची के दिन की बात से तो दंग ही रह गई। दत्त दीदी, फूल कुमारी और मैं हंसते हंसते बेदम। अम्बवाची में विधवा को आग का स्पर्श नहीं करना चाहिए, यह सुनकर तो आसमान से गिर पड़ी। सोजो कहो बहन, तुम्हारे आँख कान बड़े बंधे हैं, मानती हूँ घर में सास ननद नहीं है, पास पड़ोस तो देखता है आदमी। सजली दी के बड़े लड़के का नाम है मोहन, इसलिए महिलाओं में वह मोहन की माँ के नाम से परिचित है। सजली दी के पति अमल बाबू की नौकरी बदली वाली थी। जीवन में काफ़ी दिन सजली दी के बाहर ही बाहर बीते। अंतिम दिनों में अमल बाबू ने पुराने मकान का संस्करण संस्कार करके गंगा के किनारे की तरफ का वह बरा, बरामदा बनवा दिया था। कहा था, यह बरामदा तुम्हारे लिए है, तुम कवि हो। पति सजली दी को प्यार तो करते थे और खूब ही करते थे, किंतु वह प्यार उनके अपने ढंग का था। खैर वह बात छोड़िए, दुनिया में तो कितने ही लोग हैं, कौन किसके सांचे में ढला है, कोई नहीं।
फिर भी जो बुद्धिमान होते हैं वे सुविधा और शांति का मुंह देखकर अपने नुकीले कोनों को घिसकर भोतरा करके औरों से मेल मिला लेते हैं। रोज के संघर्ष की नौबत नौबत से बचते हैं। वे जानते हैं घर गृहस्थी करनी हो तो धार वाली नौके तो रहेंगी नहीं, घिस ही जाएंगी, किंतु घिसेंगी रोज के संघर्षों की पीड़ा देने वाली अभिज्ञता से। उससे अच्छा है उन्हें खुद ही घिस लें। और जो बुद्धिमान नहीं हैं तथा संघर्ष से डरते हैं वे एक और को खिसक जाते हैं, अपने में ही सिमटे रहते हैं। वे अगर कहीं अपने जैसा कोई मन पाते हैं तभी अपने को वहाँ खोलते हैं। सजली दी बुद्धिमान नहीं है, वह इन्हीं के दल में है, इसलिए वह तारक की माँ फूल कुमारी से यह तर्क नहीं करती, कौलुक बैकुंठ में कोई दूसरा बिछौना नहीं जुटा, माँ लक्ष्मी का भंडार क्या खाली है, इसलिए उन भले मानस को कलमी साग परवल का सहारा लेना पड़ा। यह तर्क भी नहीं करती। घर में यदि अकेली विधवा माँ और लड़के हों हों तो आग का यह निषेध मानकर वह लड़कों को भूखे रखेगी, बना पकाकर नहीं देगी। ये बातें सजली दी के मन में तो आई थी। शायद शायद वह इन तर्कों को शक्ति का अपव्यय मानती है या वह उन महिलाओं की समालोचना में वैसा महत्व नहीं देती। शायद वह उन्हें वैसा समझती ही नहीं। बाहर से सजली दी जितना ही निश्चल दिखे, भीतर से वह बदस्तूर अभिमानी है। इसलिए लड़कों के जाने के समय वह कभी अपने पलकें गीली नहीं करती। जल्दी आना फिर कहकर सजल विनती भी नहीं करती। हंसते बोलते ही उन्हें विदा करती हैं। पोते पोतियों को देखने की उन्हें खूब इच्छा होती है और उनके आने से उनका मन भर जाता है। यह बात सजली दी के मोहन शोभन नहीं जानते, इसलिए माँ के पास उन्हें लाने की उन्हें चिंता भी नहीं रहती। शोभन की लड़की देखने में बड़ी सुंदर हुई है, इसलिए सिर्फ एक बार दिखाने के लिए लाया था। मोहन के छोटे लड़के को चेचक हुआ था, मात्र इसी कारण से बड़े को कुछ दिनों के लिए वह माँ के पास रख गया था। बच्चों की नानी परिवार सहित उस समय तीर्थ पर गई थी। मोहन आसनसोल में रहता था, खास दूर भी तो नहीं। शोभन काफ़ी दूर था। शोभन की दूरी क्रमशः बढ़ती ही जा रही थी। मील के हिसाब से अब उस दूरी को नहीं नापा जा सकता, किंतु पहले शोभन ही माँ के बहुत निकट था। वही पहले अच्छा और बड़ा क्वार्टर मिलने पर माँ को अपने पास ले गया था। कहता था, वहाँ तुम्हारा अकेले रहने से अब नहीं चलेगा। मगर शोभन की वह गंवारू भावुकता शोभन की बीवी क्यों बर्दाश्त करे? पति के इस लाड़पन से ताल मिलाकर चले तो उसकी अपनी ताल बेताल ना हो जाएगी, छंद भंग नहीं होगा। तस्वीर से सजे गुजे उसके इस घर में सास एक अनोखे छंद पतन के सिवा और क्या है। दो चार दिन के लिए आकर रहिए, आदर करूंगी, जतन करूंगी, यह दिखा दूंगी कि व्यवहार किसे कहते हैं। पर जड़ गाड़ना हो तो पीपल के पौधे का छोटेपन में ही उखाड़ डालना चाहिए। दुलारी बिलैया को पहले ही रात काटना चाहिए, शोभन की स्त्री यह जानती थी और अपनी जानी हुई विद्या के प्रयोग में उसने देरी भी नहीं की। हो सकता है कुछ देरी करती, शायद एक बार शोभनता अशोभनता का मुंह निहारती, बशर्ते साथ साधारण विधवा बूढ़ी जैसी भंडार घर से पूजा घर तक ही सीमित रहती। योग्य बेटे की बहू के साथ जैसा व्यवहार करना चाहिए वैसा करती। यदि घोड़े को तड़पाकर घास खिलाने की पद्धति के समान बहू को तड़पाकर बेटे से गप नहीं करने बैठ जाती। लेकिन शोभन की निर्बोध माँ साहब बेटे को साहब ना देखकर बेटे की नज़र से देखने गई। शोभन की माँ ने भंडार और पूजा घर की छां नहीं छूकर ड्राइंग रूम के सोफे पर बैठकर अखबार पढ़ना शुरू किया। पशम बुनने लगी। बुना अवश्य शोभन के लिए ही, लेकिन वह चीज चाहता कौन है? बहू क्या बुनना नहीं जानती? वह अपनी कारीगरी जताएंगी नहीं? सजली दी ने इसलिए बेटे से कहा, कहने से तू मुझे डांटेगा शोभन, पर गंगा किनारे के उस बरामदे के लिए मेरा मन कितना कैसा करता है बेटे, तू मुझे वहां पहुंचा दे। तुझे छुट्टी ना हो तो मैं तेरा चपरासी वपरासी कोई। शोभन अंदर ही अंदर कुछ भांप रहा था, शायद एक अदृश्य उत्ताप में ही चल रहा था, परंतु अकस्मात इतने के लिए तैयार नहीं था। माँ की शक्ति पर उसे आस्था थी, इसलिए शोभन को मान सा हुआ। शोभन को शायद अपनी माँ की प्रकृति ही अधिक मिली है, इसलिए वह हाँ हाँ नहीं कर उठा। वह केवल इतना ही बोला, आज ही जाना चाहती हो? अजीब है, आज ही क्यों? कल परसों तेरी सुविधा के अनुसार। रहना बिल्कुल असंभव हो गया। हल्के गले से शोभन की माँ ने हंसकर कहा, ना देख रही हूँ तू बहुत नाराज हुआ जा रहा है, किंतु सच कई दिन से मन केवल गंगा गंगा ही रट रहा है। शोभन ने कहा, ठीक है, यानी सबसे ज़्यादा बेठीक के समय लोग जो कहते हैं ठीक है, यानी ठीक नहीं है। ऐसे समय शोभन की माँ क्या निष्ठुर नहीं लगी? उसने क्या यह नहीं सोचा होगा कि माँ ने मेरे मन को नहीं देखा, माँ का मान ही बड़ा हुआ। मैं जानता हूँ रेखा वैसी नम्र नहीं है, किंतु क्या किया जाए, सभी क्या समान होते हैं? आखिर मैं क्या उसके साथ नहीं निभा रहा हूँ? शोभन की माँ बेटे के चेहरे की इन लकीरों की भाषा शायद ही पढ़ सकी, फिर भी वह यह नहीं कहने गई, बेटे तू जितना देख पाता है उतना ही सब नहीं है। सारे अपराधों का बोझ अपने माथे पर ले शोभन की माँ बेटे के यहाँ से लौट आई। यह लौट आना क्या अपराध हुआ पारुल का, अनामिका देवी की सजली दी का, मोहन शोभन की माँ का अपराध ही तो। बेटा बहू की एकांत भक्ति के नैवेद्य को पांव से ठेल कर मामूली से मान अभिमान से यूं गटगटाकर चला आना अपराध नहीं। आस पास के क्वार्टर की रहने वाली पड़ोसी ने यूं हठात चले जाने पर अवाक हुई और पूछने पर और भी अवाक। बहू एक दिन सास के रात्रि भोजन के लिए रबड़ी बनाकर रखना भूलकर घूमने चली गई, इसलिए बेटे का घर छोड़कर चली जाएगी। छी।
किसी किसी ने कहा, लेकिन देखने से तो ऐसी नहीं लगती थी। मुख पर एक अपूर्व व्यंजना का भाव लाते हुए रेखा ने कहा, बाहर से जो जितना दिखता है सब सत्य ही नहीं होता। अचरज अचरज कुछ भी नहीं। बड़े बेटे के यहाँ भी तो ठीक नहीं किया था। जो पारुल को चाहती थी उनका मन जरा खिन्न हुआ। जो बांधवी की सास या बंधु की माँ को अपनत्व जताने जैसे हास्यास्पद व्यापार के लिए मगज पच्ची नहीं करते, उन्होंने यूं ही थोड़ी निंदा की। उसके बाद शोभन के घर संसार में उसकी माँ के अस्तित्व की कोई स्मृति नहीं रही। शोभन के लिए अधबुना स्वेटर दिनों तक ट्रंक पर पड़ा पड़ा जाने कहाँ गायब हो गया। शोभन के दामी क्वार्टर का सुंदर लॉन गंजी ट्राउजर पहने साहबों और कमर में आंचल कसी मेम मेम साहबों के टेनिस कल्लोल से मुखरित होता रहा। शोभन की डाइनिंग टेबल पर प्रायः ही निमंत्रित अतिथियों की अभ्यर्थना के आयोजन से महामह होती रही। शोभन का घर जब तब रेखा की उमड़ती हुई हंसी के मुखरित होता रहा। फिर शोभन अपने भीतर की एक उदास शून्यता को पालकर दुखी क्यों है? हृदय भरावनत जननी और अभिमान तप्त स्त्री, इन दोनों के बीच अपराधी की भूमिका लेकर पड़े रहने से सुखी कहाँ? एक को तो जीवन से उतार फेंकना ही होगा।